हुआ है इस पर्टिकलर लेक्टर हो विल स्थाट विट विए माइट्रों ठीक है तो अब हम कॉनसी और निके बारे में पड़ेंगे माइट्रों रिया ठीक है तो माइट्रों रिया में बैसक विए आप जो जनेरली आप exam में question देखते हो चलू थोड़ा वह पहले आपको महां पर क्या ओता है जंट लीजब माइटो-कुंडरी की बात होते है तो उसे पावर हाउस पकाता अब गुलते हैं क्रिस्ट इनाव मेंजा है इस में टो चछें की बात होती होता है यह सब हम जब बाएक हम निए सब का होती है मैट्रिक्स में और एक होते है इलक्टरों ट्रंस्पोर्ट चेन वह कहां पर होती है आपकी So spectrum station कहाँ पर होते हैं के एलक्तों टांस्पोर्ट चेन सब्सक्राइब तो यह तो चलो बेसिक जो में पता वुना चीए आवाउट माइटो Mississippi urs कि चलिए देखते हैं इसमें कि पहले कुछ हम एस्पेक्ट देखते हैं कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स और फिर हम इसको डिसकस करेंगे चलिए देखते हैं वहले कुछ पॉइंट्स देखते हैं अब इसमें उसने फर्स्ट पॉइंट हमें क्या बताया है Mitochondria contain their own genetic system which is separate and distinct from the nuclear genome of the cell Employee यह भी एक ऐसी ओर्गनली आपकी semi-autonomous it is also an example of a semi-autonomous और्गनली semi-autonomous और्गनली माइटो कॉंट्रिया और पोट तो है वोल्ड फ्रों बैक्टेरिया डाट ड्वलप्डे symbiotic relationship in which they live within larger cells जिसे हम क्या बोलते हैं endosymbiosis जो mitochondria यह किससे बोल्ड हुआ है आपके bacteria से जैसे हमने chloroplast के बारे हैं पढ़ा same way यह bacteria से ड्वलप हुए है क्योंकि इनका जो जातर system है वो bacteria से क्या करता है मैच करता है अब देखो scientist ने यह find out करने की कोशिश करी कि जो mitochondria का genome है हम कहतो रहें कि वो bacteria से आया है बट कोंसे bacteria के साथ सबसे ज्यादा match करता है ठीक है अब यह आप देखना की comparison हम करेंगे ठीक है उन्होंने क्या देखा जो genomes of living organism that are most similar to the mitochondrial genome are those of free-living alpha proteobacteria बले यह क्या होता है ना बैक्तिरिया की classification होती है यह एक तरह से एक manual होता है बर्गेस manual उसके अंदर सिर्फ बैक्तिरिया को इक classify कर रखा है तो उसमें आपको नहीं जाना है तो यह उन्होंने क्या देखा कि mitochondria का genome कौन से बैक्तिरिया के genome के साथ सबसे ज़्यादा आपका match कर रहा है तो वह कौन सा बैक्तिरिया था alpha proteobacteria alpha proteobacteria कितने protein बनाता है 6700 to 8300 protein ठीक है यह हम देखो क्या ना हम बैक्तिरिया को compare कर रहे है mitochondrial genome के साथ ठीक है और एक intracellular parasite like the alpha proteobacterium रिकिटेशिया प्रोवेस्की उसका genome smaller है बट उसके अंदर भी 830 protein coding genes है ठीक है alpha proteobacteria के अंदर भी you can have की बहुत सारे बैक्तिरिया आते हैं ठीक है कुछ जादा बनाते हैं कुछ कम बनाते हैं ठीक है ना तो रिकिटेशिया प्रोवेस्की इंट्रसेलुलर पैरसाइट इंट्रसेलुलर पैरसाइट के होते हैं जो cell के अंदर जाके ग्रो करते हैं ठीक है जैसे इसमें अगर मैं आपको और एक्जांपल दूँ जैसे माइको बैक्टीरियम टूबर क्लोवाश जैसाशिक यह Global ओलाएं जो धैक्टीरियम थैय यह तो बहुत सरे बैक्टीरिया होता ना जुक्र बाद में डिस्कूस करेंगे क्योंकि जब हम इममिनिलोजी पढ़ते हैं यह जो intra cellular होते ना इनके against जो response आता है वह आता है डीटीएच response पड़ा आपने hypersensitivity टाइफ टाइफ 1 टाइफ 2 टाइफ 3 टाइफ 4 पहली तीन में antibodies involved होती है जो टाइफ 4 hypersensitivity होती है ना वह इंटर cellular parasites के अगेंस्ट आती है तो वह हम वहाँ पे बैसक्किली देखते हैं बड़ आपको कुछ आपकुछ एक्जाम्पल्स देखना कि कौन से बैक्टीरिया देखो नॉर्मली तो क्या होता ना चलो ठीक है बैक्टीरिया है वो मतलब भार से कर रहा है बड़ कुछ बैक्टीरिया सेल के अंदर जाके भी ग्रोव करते हैं ठीक है ना जैसे अब यह क्लॉसिस में यह है ना मैक्रोफेज का काम क्या होता है उसने तो बैक्टीरिया को एंगल्फ करके उसको मारना था बड़ देखो बैक्टीरिया ने ऐसा अड़ाप्टेशन करी कि वो मैक्रोफेज के अंदर भी जाके ग्रोव कर रहा है ठीक है आपने पड़ा ना लाइसोज के अंदर बिजा के ग्रोव कर रहा है ठीक है तो तो अलगलग टायप की इंट्रस एलूर क्या होते हैं पारसाइट तो यहां पर तो चलो बस यह कंपारिजन कर रहा है कि नौर्मली जो फ्री लिविंग अब दोनों में कंपारिजन एक free living एक intra cellular है free living मतलब it is not dependent on the host वो बनाते है ज्यादा protein मतलब इसका इसके यही sense बन रही है क्योंकि वो host पे तो dependent है नहीं उसको तो host से कुछ नहीं मिला ना free living है बड़ जो किसी host के अंदर जाके रह रहा है वो वो कम protein बनाता है फिर भी क्योंकि बाकि जो उसको प्रोड़क्ट चीह है वो होस्ट से मिल जाएंगे ठीक है बनाने होते हैं और mitochondria ऐसे नहीं होता ना वालों सेल के अंदर एक ही है ज्यादा भी हो सकते हैं वो तो तो like mitochondria यह reproduce करेगा यूकरियोटिक सेल में अभी है ना आप सेल से mitochondria को बाहर निकाल दो वो कुछ नहीं कर सकता वो खुद से दोड़ा डिवाइड कर जाएगा क्योंकि mitochondria क्योंकि mitochondria क्यों वो तो अपने थोड़े से प्रोड़ीन बना रहा है बाकिव प्रोड़ीन के लिए वो किस पर जिनॉम से बट अनलाइक mitochondria ठीक है इट स्टिल ट्रांस्क्राइब्स एंड ट्रांस्लेट मोस्ट ओफ इस जीन तो वैसे तो माइट्र कॉंट्रे की तरह यह रिप्रोड़ीज यू के रोटिक सेल में करता है बट अनलाइक mitochondria क्योंकि इसके अंदर वैसे भी जीन्स जादा है तो जातर आपने जीन्स की ट्रांस्क्रिप्शन ट्रांस्लेशन यह खुद करता है ठीक है इसका मतलब यह नहीं कि यहां तो लिखता नहीं कि सारे सर्कुलर होते हैं ऐसा नहीं है कुछ mitochondrial genome का हमें DNA कैसे देखने को मिला है linear लाइक दोस बैक्टिरिया बैक्टिरिया में भी linear DNA होता है ऐसे नहीं है कि बैक्टिरिया में linear DNA नहीं होता है बैक्टिरिया के अंदर भी क्या होता आपका linear DNA अब देखो यहां पर जो साइज है वह mitochondrial DNA का आपको अलग-लग species में अलग-लग देखने को मिलेगा ठीक है क्योंकि कोई भी यूकरोटिक सेल है उसके अंदर mitochondria तो जुरूर है चाहे वह protista है fungus है चाहे आप unicellular UK road की बात कर रहे हो mitochondria तो सब के अंदर आपको देखने को मिलेगा अब वो देखे यहां पर क्या लिख रहा है the genome of human and most other animal mitochondria are only about 16 kb ठीक है आप यह देखो जो east है उसके mitochondria का DNA भी हमारे सेल के mitochondrial DNA से बढ़ा है इस के अंदर mitochondrial DNA का size 80 kb है which is a unicellular हमारे और जनरली most of the animal उनके अंदर mitochondrial DNA का size सिरफ 16 है देखो यह यही शो कर रहे है ना कि during the course of evolution obviously अब यह तो पहले ही आया है वो तो simple है unicellular है during the course of evolution जो mitochondria का DNA है वो nucleus में जाके लगता गया ठीक है ना तभी वो छोटा होता गया ना तभी तो आपको जैसे जैसे आप कर रहे हो यह को तो आप जादा बना रहा था भी आगे comparison देखा यह इस्ट का है 80 के भी हमारे mitochondrial DNA का size 16 के भी और plants के अंदर 200 के भी हावर यह नहीं कि mitochondrial genome बढ़ा है तो उसमें protein जादा बना रहा है हावर इस like large mitochondrial genomes are composed predominantly of the known coding sequences मतलब वो कुछ बनाते नहीं है and they are not they do not appear to contain significantly more genetic information जैसा हम एक word यूज करते है molecular biology में c-value paradox c-value paradox का मतलब क्या होता है यह नहीं कि किसी का genome बढ़ा है तो वो जादा complex है ठीक है ना ऐसा भी हो सकता है किसी का genome छोटा है बढ़ा ज्यादा complex है ठीक है तो ऐसा नहीं होता है कि किसी का genome बढ़ा है तो वो ज्यादा complex है ठीक है ऐसा भी हो सकता है कि जिसका genome छोटा है उसका भी basically वो complex हो सकता है तो यह में लिए आपको दियान रखना है जैसे पॉटेटो है उसके इंदर 48 क्रोमोजोम है हमारे इंदर 46 है तो आलू मार से दा कॉंप्लेक्स थोड़ा हुआ है तो ऐसे यह उसे बोलते हैं सी वैल्यू पैराडॉक्स सी वैल्यू पैराडॉक्स से एक हम वर्ड यूस करते हैं ऐसा नहीं कि किसी का जिनोम यह तो चलो लिए वह लिए वह नुक्लियर जिनोम को क्पेर करते हैं ठीक है अब देखो अब देखो यहां पर आपको कुछ देखने को मिलेंगे सबसे बड़ा माइट्रोंडिल जिनोम जिस प्लांट का है उसका नाम है अराभी डॉप है वो है 16 के बी और वो प्रोटीन बनाता है थर्टीन यह 16 हमारा जो माइटो कुंडिल डिन ने उसका साइज 16 के भी है और वो तेरा प्रोटीन बनाता है अगर आप साइज कंपेर करो 16 और 367 तो यह मतलब 25 ताइम्स जाद है लेकिन प्रोटीन के नंबर की बात करें तो यह दबल से थोड़ा साइज जाद है क्योंकि यह थर्टीन है तो पच्चिस को ना ज्यादा बड़ा है बड़ प्रोटीन बराने में आलमस्ट वाइस नंबर बड़ा तेरा दूनी 26 तो 26 के सबसे बड़ा सबसे जो जीन्स है सबसे जादा हमने जिसके अंदर देखी है वह एक इसका नाम है यह वह अप ऑप जिसके इन सबसे है इसका साइज सिरफ 69 KB और इसके अंदर 67 जीन्स है और देखो आप जब बैक्टीरिया जिससे कंपेर कर रहे हो वह कितने प्रोटीन बना रहा था कि इस प्रोटीन लिखे आपने आलफा प्रोटी बैक्टीरिया जो फ्री लिविंग था कितने यह क्यों है 6700-8300 और यहां देखो आप कितने पर आगे यह तो अभी जीन्स है और इसमें कुछ प्रोटीन भी बना रही होंगी कुछ आरन्य भी बना रही होंगी ठीक है सबसे छोटा सबसे चोटा है 6 kb और वह तीन प्रोटीन बनाता है बस वही होता ना प्लाजमोडियम को आपनी लाइफ सेकल के लिए बैसकली हुमन पर डिपेंडेंट है वो ठीक है ना क्योंकि वह हमारे अंदर आता है उसकी आप देख तो उसकी फॉरम्स होती है प्लाजमोडियम फैलसी पर हम क्या जो जिनोम का साइज है वो कितना है 6 kb और सिरफ कितने प्रोटीन बना रहा है तीन ठीक है इन कोंट्रास्ट जो फ्री लिविंग अल्फा प्रोटियो बैक्टिरिया है उनके जिनोम का साइज है 10 to 7 MB MB मतलब मैगा मैगा मतलब 10 की पावर 6 ठीक है एल्फा प्रोटियो बैक्टिरिया के जिनोम का साइज देखो कितना बड़ा है और जब आप कंपेरिजन कर रहे हो प्लांट के अंदर जो सबसे बड़ा माईटोगोंडियल डीनने है उसका साइज है सिरफ 367 kb हमारे माईटोगोंडियल जिनोम का साइज है सिरफ 16 के बी जिसके अंदर सबसे ज्यादा जीन्स है यू के रोट्स के अंदर उसके माईटोगोंडियल डीनने का साइज है 69 के बी तो आप देख सकते होगी कितना ज्यादा डिफ्रेंस है इसका मतलब बही है ना कि डूरिंग दा कोर्स ओक इवलूशन जो बैक्टीरिया का जिनो जो भी कुछ प्रोटीन साय आरने जो भी चीह है वह कहां से बनके आएंगे आपके न्यूक्लियर जीनॉम से ठीक है तो यह कुछ फैक्ट आपको याद रखने है अब देखों यहां पर देखते हैं कि वह कहारा मोस्ट प्रेजंट डेजिए जो मोस्ट प्रेजंट डे आप जो मैं आपको बताऊंगा जैसे मैं अभी तो 37 जीन्स जो हमने पहले भी डिसकस करी तो 37 में से बिसकली जो है दो राइबोजोमल आरने बनेंगे हुमन के अंदर 22 टी आरने और 13 प्रोटीन और यह जनरली वह प्रोटीन्स है जो इलक्टों ट्रांस्पोर्ट चेन के लिए चाहिए बाग की जो है ना जो जीन्स बिचार थोट तू है विए ट्रांसफर तू दे नूकलियस फ्रॉम दा एंसेस्ट्रल माइटोकॉंट्रियल जीनों ठीक है अब वह यह ना कि माइटोकॉंट्रिल प्रोटीन नूकलियर जीन्स बना रही है क्यों क्योंकि दूरिंग दा कोर्स औफ इवलुशन वह ज इसमें 16.5 Kb के राउंड इसके अंदर इसका साइज है अब इसके ना इसमें जो मेरे कुश्चन आता है इसके अंदर जो डिने राप्लिकेशन है वह थोड़ी से डिफरेंट होती है माइटोकॉंट्रिल डिने की ठीक है वह हम डिसकस करेंगे ठीक है क्योंकि जो डिने राप्लिकेशन है वह थोड़ी से क्या हुति है आपकी दिफरेंट डि लूप जैसे लिखना डी लूप प्रफ्लिकेशन होती है पड़िलूप रैप्लिकेशन क्या होती है क्योंकि एक्जाम में जो कोस्षण आरा एक कर वह इसी क्यों पर आता ज्यादा ना जो यह इसने और दूसरे स्टैंड का नाम इसने क्या लिए भी का अपका ficar अब होता है च्टा यह मतलब होता है यह जो एल की होता है तो इसके अंजर यह साइटोुसिन रिThat स्चंद स्चंप रीचे दया इस रीचिन जो इस्तंड सिर्ट शींद्ध इस मतलब होता है यह कोलिंगा देशितन्ट टेम ऊन्म चिन्टल जॉटी अंड both है वो अभी थोड़ा सा यह बेसिक पढ़ लें तो फिर मैं आपको डी लूप राप्लिकेशन बताऊंगा हाव राप्लिकेशन ओफ माइटो कॉंट्रियल डियन इस दिफ्रेंट दिफ्रेंट फॉम अधर टाइप्स ओप्लिकेशन ठीक है यहां पर आप देखो यहां पर आप ठीक है और बाकिया आपको इन्हों ने डिखा bra escrever हैं जैसे complex दिखा कोंप्लेकस 123 कंप्लेक्स की बाद हम कहांने करते हैं जब आपको इसलों एल्लैक्टन ट्रांस्पोर्ट चेन में है बटते हैं ना अभी आप question देखोंगे आपको पता लगेगा कि कैसे question आता है जैसे question तो एक statement यही थी question के अंदर कि L stand is rich in cytosin तो this statement was correct ठीक है यह भी मैं आपको क्योंकि question अभी हम बाद में तरहेंगे बट मैं आपको एक question दिखाता हूं वैसे ही जैसे यह देखो यह लाइन लिक्यों ना the L stand of mitochondrial genome possesses more cytosin तो this statement was correct ठीक है अब देखो एक statement क्या है some organisms have been found to carry linear mitochondrial DNA यह भी सही थी तो बाकी के लिए भी हमें पहले mitochondrial DNA एपको पता लगेगा ठीक है so now you can see the fact जो भी हम discuss कर रहे थे कि कितनी genes है 37 genes ठीक है so you can see proteins कितने आपके 13 ठीक है proteins कितने आपके 13 तो जो mitochondrial DNA that encodes 13 proteins and which are involved in electron transport and oxidative phosphorylation ribosomal RNA दो ही बनते हैं 16S and 12S ठीक है और टी आरने कितने आपके 22 ठीक है which are required for translation of proteins and coded by organally genome ठीक है मतलब mitochondria में जो ribosome होते हैं ठीक है यह मैंने आपको पहले ही बताया था जब हमने discuss किया था तो mitochondrial ribosome होते हैं they are 28S and 39S जैसे हम नॉर्मली क्या बढ़ते हैं bacteria के अंदर होता है 50 और 50 और 30S इन में क्या होता है आपका 28S and 39S ठीक है जो 39S होता है इसके अंदर 16S ribosomal RNA होता है और इसके अंदर 52 प्रोटीन होते हैं कितने प्रोटीन होते हैं 52 बढ़ जो 28S सब इनिट है इसके अंदर आपके बिसक्ली 12S ribosomal RNA होता है and 30 प्रोटीन होते हैं 30 प्रोटीन तो जैसे एक बार exam में question भी आया था कि mitochondrial जो mitochondria के जो ribosomes है उसमें ribosomal RNA और प्रोटीन की क्या ratio होती है तो उसका answer था आपका वन रेशो टू बैक्टीरिया के अंदर होती है टू रेशो बैक्टीरिया में ribosomal RNA जादा होता है प्रोटीन कम होता है ठीक है ना लेकिन यहाँ पर क्या रेशो है वन डिशो टू नॉर्मली जाम उसमें बनाते ना 50S उसमें बेस्किली उसमें जैसे हम क्या लिखते हैं आपका 23S होता है ठीक है और बेस्किली जो जो दूसरा होता है आपका 23 और 5S होता है इसमें आपका 50S के अंदर और 30S के अंदर सिरफ आपका 16S राइबोजोमल आ रहने होता है ठीक है यह भी हम यहाँ पर देखेंगे यह देखो यह तीनों लिखे होगा ना वो लिखे ना इन दा टू राइबोजोमल आ रहने अर्दा ओंली आर्ने KOMPONENT OF ANIMAL AND EAST MITOCONDRIAL LIBOSOME ठीक है इनके अंदर 23S, 16S और 5S नहीं होते है 16S तो common है बड़े इनके अंदर 12S होता है ठीक है लेकिन जो कहे रहा है प्लांट के अंदर जो या जो यह से थीज़ेंट के इस यह सोथे आही कि सिरंग आज यह कह The mitochondria of plant and prototype और सोبة दिफरिन इंपोर्टिंग यूटीलाइजिब टीए रने एंकोडिड बाइदा नूकलियर एज वेल एज दा मायट्र कॉंड्रियल जिदॡ अब देखो यह लाइन इपॉर्ट है statement की कि जो animal को 22 TRN चाहिए ठीक है देखो ये mitochondria की बात हो ये पहले हमने chloroplast पड़ा था chloroplast में हमने ये पड़ा था वो सारे TRN खुद ही बनाता है but that was chloroplast वो plant में plant के अंदर जो mitochondria के अंदर TRN चाहिए वो कुछ ये खुद बनाता है और कुछ basically आपका nuclear genome से बन के आते हैं but in case of animal जितने TRN उसको चाहिए 22 वो हमें 22 है जो कि एक वैसे normal TRN से number कम है normally 32 TRN चाहिए होते हैं all 61 codons को decode करने के लिए ठीक है तो all the TRN are encoded by the organally genome ठीक है animals के अंदर but plants के अंदर कहां से बन के आते हैं कुछ वो खुद बनाते हैं कुछ आपके कहां से बन के आते हैं nucleus से ठीक है यह भी आई थिंग आपको दिखाता हूँ गर इसमेंक स्टेट्मेंट हुई यह दुखो यह एक एक लाइन थी और यह लाइन सही थी in plants most mitochondrial tRNA are encoded by nuclear genome ठीक है लेकिन यह अगर यहां पर animals लिखता यह statement गलती animals के mitochondria का कोई भी tRNA आपका nuclear 7 की नहीं आता हूँ बट प्लांट के अंदर most of the tRNA nuclear genome बनाता है और फिर उसको इंपोर्ट कराया जाता है कहां पर mitochondria के अंदर ठीक है तो यह कुछ fact बताए मैंने आपको related to your mitochondria ठीक है तो यह सब आपको धिहान क्या होता है यह हमने humans का शो किया है ठीक है तो you can see there is a lot of difference in the mitochondrial genome का size plants का लगए animals का लगए और जो और भी unicellular है जैसे आपने अभी देखा सबसे छोटा किसका प्लाजमोडियम फैलसी बेरम का ठीक है और यह figures भी आपको याद रखनी है कि human mitochondrial genome क्योंकि हमारा main concern human mitochondrial genome पर यह कितने उसके अंदर genes है क्या-क्या वो बना रहे हैं कौन सा उनके अंदर ribosomal आ रहे हैं कितने ट्या रहे हैं इन सब टाइक के questions वह आप से mitochondria में पूछते हैं because this is about the basic और general mitochondrial knowledge जो हमें होनी चाहिए